अब आपको समझ में आ गया है आपको समझ में आया कि नहीं आपके पादरी के अंदर फेथ है आपके पर्स में जो चीजें वो भी बताऊंगा क्या रखा है सुन रहे हो अगर आपके अंदर फेथ है फेथ समझते हो फेथ फेरेंड लवली की बात नहीं कर रहा हूं आपके अंदर फेथ है के नहीं हाँ या ना आज आपके अंदर फेथ है तो जो कुछ आप क्या कर रही है क्या कर रही है क्यों हिलारी इसको है है आपके अंदर सारे बुल हालिया मैं करा ंपर मेश्वर आपके लिए पार्शल भेतने वाला इश मसी का नाम ज्यसुन पर्वू का अट में मुझे बौल रहा है के आप बढ़े टाइम से अंदर ये उन्दर घुट रहे हो आप उपर से खुए हो लेकिन अंदर से दुखियो बार बार आप अंदर से टेंशन रखते हो कि पुरी दुनिया के पांस वलाद है लेकिन मेरे पांस वलाद नहीं है पवितरात्मा मेरे को दिखा रहा है 10-11 साल हो गये है आपकी शादी को हो कोई बच्चा नहीं है मैं सही कह रहा हूँ कितना टाइम हो गया है तारीफ करेंगे जोर से बोला हालेलुया अरे रुमाल तो पर्श में था ना सारे बोला हालेलुया फेथ है के नहीं फेथ है परमिश्वर सुनते हैं प्राथनाओं को मैं करहा एडरस नहीं है काफी साल से आप पराथना करा रहे हो लेकिन बच्छा नहीं मिल रहा है सब को मिल जाता है सब की गभाई सुनते हो लेकिन आपको Problem हो रही है आप कहने थे कि प्रभू मेरी क्यों न रहा है आज आपके साथ जो भी बैठे हैं जो कोई आया भी है तो इसकी भी सुनेगा परमिश्वर राधा को ने तो मेरे नार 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 भूलो ओड़ी बाबा इक है तो हर किसे पता लग गया है तो मारी बहन तो यहां आई है आई है कि नहीं है का एल सकी भैन हाथ उठां मरशाथ आई है राधा सारे बोलो हालेलुया नहीं रहेगा कोई तेरा काम आधा हालेलुया सब काम बनने वाले हैं रादा के भी आज थाड़ी बलाएंगे चोट से बला हालेलुया बिश्वांस कर रहे हो परमिश्वर सुनता है कर रादा कमेर कमेर नट के आजा बड़वट ठाट के आजा अबने बदीनों जल्दी से सारे बला हालेलुया आप ध्यान से सुनो आप बएटे के लिए परशान हो कम करता है नशे करता है मैं सही कह रहा हुगे नहीं आपको ब्लेसिंग लेना है मैंने क्या का मैं ऐसे बोल रहा था सपना कौण है मेरा नाम वहार कि अधायं कर दिए आपके तो अलेलूया है हाँ मैं ने क्या गात है एंजल हो आई में आज और वो सपना को कहने वाले हैं सपना कही कि सपना मैं इरा नाम सपना और एंजल कही का हाँ मैं जानता हूं तू अपना है आलेलोया समझ रहे हैं कि नहीं परमिश्चर आप का शी दर है हाँ इसके चेहरे पर कैमरा मार अच्छे से जुंकर और तेखो इसके अंदर फेथ लग आपको अब यह कहेगी एड्रस दे रही एड्रस समझे रहें कि नहीं अगर पार्सल मेरे बोलते ही जब मैंने प्रेयर रिक्वेस्ट किया तो बहुत सर तूत महां से उतराएं यह हड़ें यह अबर कोई नहीं खड़ा होगा इसर मुर्गा पनाऊंगा मैं तुम्हें सुन रह यह अची पैकिंग पता यहां मैं दर्शन देख रहा हूं जब मैं प्रांथना कर था जितने लोगों ने ओन लाइव में भी प्रांथना कराई ये उनके धुआ दूत उन्हां ने जो उन्होने मांगाए उन्होने एक पनी में पैक न दिया पैकिं चल रही है पैकिंग अप कर दो चल्दी करो जल्दी करो लेकिन अभी उन्हें यह नी पता एड्रस किसके घर जाना है आज समझ में आया जिसके अंदर फेथ होगा मेरे गारा बेटे के आशी डॉक्टर मना कर जुका आपको क्या बला डॉक्टर ने डॉक्टर के अंदर नहीं हो सक्दा की प्रॉब्लम कर दो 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 क मुश्कल है करे गास्ते हैं तू दसना मैं मैं समझाय है अबी परचार में अगल आए यहां पर इसको बार बार कह रहा हूं इसके घर पार सर डाल दे वोल रहा है चल हट क्यों डलू वो बोल रहा है चल हट कर रहा है जिसके अंदर मिर को फेत लगी गा उसके घर डालूँगा समझ में आ रहा है बात समझ में आ रही है बात मैं भविशेवाणी करी जा रहा हूँ लेकिन तुमारे अंदर फेथ नहीं है तो मेरी भविशेवाणी का पारसल कैसी आईगा आपके घर समझ रहे हैं एक कहती है मैंनो पहला को एर्चे खड़ा किता सी मैंनो फेर ले हैंड शकाड़ा किता मैंनो फेर होते मेरी बेंस दूटी लाई हुन पास्टर मैंनो मेरी डूटी किता लांदा मैं चली मैं चली मैं चली मैं चली मैं अपने कर चली जा चली जा दूसरे चर चली जा वहाँ तो जा के सुधर जा कहीं तो सुधरो मैंने क्या का आपके अंदर फेथ है आपको कहीं जाने की जुर्थ नहीं है वहीं पार साल आने वाला इश्वास सारे बोला हालेलुया समझ में आगी बात ठीक है बेटे की आज शीष्टर को विश्वास है कितना मैं आ दो कहता है भट आपको षच्वास है कि आपको किसी हैरी के लिए पराथन करना है आप जानते हैं नहीं जानते monik हेरी हरदी हर जी ऐसे ऐसे नामों के लिए आपको प्रि और जानते हैं नहीं जानते हूँ ठीक है ने जो बोला उसको आपका अमल करना है पर्मिश्वर गुड निउस देगा, अपने हाथों को ठाएं और चीश में परत्रात्मा जी मैं प्रात्ना करता हूं मेरे पिता पर्मिश्वर इसको आशीश दें आज अबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबादाबाद चेहय के नाम में पयात जाए तूनी होण death आ बच्छा कर तूनी होण आपक्छा कि नहीं दुभण देल आ entren आट अनule to पता तू थोड़ी जेना बच्चा बच्चा तर राबने देना अख्खा कड़ता मैंनू दवारा कड़ के दिखा खौल के दिखा अखौन होन खौल एक वारी खौल नहीं है नहीं है अलुए अब आपको समझ में आ गया शैतान प्रॉफिट पचिंदर को आखे नहीं काड़ सकता क्योंकि याद येशु मसी यहां पर खड़ा है मेरे साथ आपको समझ में आ गया जो प्रनाथना योद्दा हैं फेंथ करो शैतान का कोई बार आपको आखे नहीं निकालेगा आपको फेंथ करना है समझने के नहीं ज का तिरान ये होजे पादरी पचिंदर नुश्राब जेंदे बेतकूफ तुझे पता नहीं शैतान के रहे के देख नी सकता प्राथना योद्दा को याद रखना आपके उपर परमेश्वर की येशु मसी की अनुग्रह की शक्ति डबल ओकर ट्रांसफर हो दी येशु मसी क है कौन खडा यह पर है कौन खड़ा थे तक आप गए को एक युकरी दास्ते कौन खड़ा थे यह सब हांद पांपा नियागा और बीचारे ड़ता हो घचेम्राओं को पापा निया पूद्धिया अगा हो दृज जग मधा पापानी आप क्या पर हां पेचारे ड़ते तो है और ये शुमसी से, नी झाने भेला हने ये टेक्तर थार्थी नीकिता, मैं ता जनेटर चाहती नी नीमहरीं में होने बला ना जनेटर जनेटर हैं नी कोई जना जना शाना जाये गा हम चंब कह चाсем देकला continuer नहीं तो मैं मीर्च हड़ी नून सारे तरे करदे बार रख दियागा येशु का लव छड़कता हूं उसके गर राते पार इसके खिड़कियों पर इसके पिस्थर पर इसके गर पर इसके पती पर इसी समय फ्री हो जाए और बेटे के साथ वापी साये शमसी के नामे प्रामीन जोर चताना तो इसके लेना वाप इसनी शेताना ते लाट तो इसके लेना अलेलूईया आए हम प्रभू के कलाम में जाएंगे सब अपनी बाइबल खोलें फट अफट जल्दी से दो मिनिट के अंदर सब लोग अपनी बाइबल खोलें परमिश्चर का आत्मा आपको छुए सब खोले अपनी बाइबल शाबाश पुईतरा आत्मा आपको छुएं और बरकत दे जो दिल्ली ब्रांच है जो लोग फादिल का ब्रांच अमरसर ब्रांच कहीं से भी देख रहे हैं जो और से बोलो शेर जब गुफा से निकलता है दहाड पता क्यों मारता है वो अपने अंदर से फेथ को बाहर निकलता है उसके अंदर विश्वास होता है आज मैं किसी ने किसी हेरन को जरूर मार खाऊंगा होता है कि नहीं तो आज आपके अंदर फेथ होना चाहिए, जब मैं चर्च में आऊ हूँ, आज मैं बतन सुनने के बाद नहाड मारूंगा, और मैं आज किसी बिमारी को, किसी नेगटिव विचार को खतम करके जाओंगा इशामसी के नाम में, समझ में आएंगे नहीं, समझ में आएंगे नह का फेथ का है, मैं कहा रहा हूँ, आपने फेथ रखने अपना जोर से दहाड मारनी आज, जोर से दहाड मारो आज, बोलो हालिलुया, दहाड मारो जोर से, जोर से, बस करो, बस करो, शेर नी बनगी के नी आज, सारे बोलो हालिलुया, कहना है, पास्टर, साननों शेर नी बन चलो अपना फेंद बाहर निकालना है कितने लोग तैयार है आज का टोपिक है फेंद को बाहर निकालो अपने पुड़ोस्की को बोलो ये चुए को बाहर निकाल निकालो चुए को बाहर जब आपका जगड़ा होता है किसी से तो आप क्या बोलते हैं आप बाहर कड़ चुए नो आज मैं किया रहा हूँ आपके अंदर कोई ऐसा चुवा बैठा है दिमा ऐसा विचार आप डरे वे हैं उस चुवे को बार निकालो और फेट को भी बार निकालो आज दुनिया के सामने बहुत हालेलुया जितने चड़ चाहे हैं उन्होंने अपना फेट बाहर निकाल लिया आज आमीन बोलने वाले फेट हो सकता है आज आपकी लाइफ में बार बार टेंशन पर टेंशन हो रही हो आपको हो सकते हैं कोई समस्यां बार-बार खड़ी हो रही हो बार-बार कोई नुक्सान हो रहे हो और आप बार-बार आप देख रहे हो कि घर के कलेश बढ़ते जा रहे हैं हो सकते हैं कोई यहां पर ऐसा व्यक्ति बैठा हो जब भी वो छुटी घर जाता हो तो एक नए कलेश को घर पे देखता हो जब भी आप घर जाते हो तो आप कोई ना कोई कलेश आपके बच्चे आपके परिवार में चलता हो लेकिन आज रात पवितरांत्मा ने मुझे का इन से क्या दे जब मैं प्राथना कर रहा था टोपिक तियार कर रहा था है तो प्रभू ने का करें इन से क्या दे करें जितने आज फेथ करके आएंगे करें कि आज ये शुमसी उनकी मुसीबतों को खतम करेगा शुमसी के नाम में आपके घर के कलेश को शांती में बदलेगा शुमसी के नाम में आप पहले जैसे नहीं रहेंगे चर्च पिर कह रहा हूँ आप पहले जैसे नहीं रहेंगे आप बदल जाएंगे आप आशिशित हो जाएंगे क्योंकि आपका फेथ बाहर आएगा आज जैसे ही फेथ बाहर आएगा आपके मूँ से आना है फेथ ने बाहर आपकी गवाईयों का पारसल देने के लिए जितने हालेलुया बोल रहे हैं आज बोले कर जा रहे हैं सुनो ध्यान से यूसुफ के भाईयों ने करा एक चाल चली क्या चाल चली जब उनको पता लगा कि यूसुफ के उपर परमिश्वर का नूगर है और उसके भाईयों ने उसके लिए चाल चली कि उसके साथ नाटकिया हम पशुफ चगाने जाएंगे भेड़ बकरियां चगाने जाएंगे और चल हमारे साथ और वो जब जाता है तो उसको छोड़ कर भाग जाते है और शी समय वो ढूंटता ढूंटता अपने भाईयों के पास पहुंचता है तो शी समय उसके भाई उससे बोल रहे होते हैं करें कि हम आज इसको धक्का देकर इस खटे में डाल देंगे जिसमें पानी नहीं है करें ये कुवा, करें ये खटा, इसके अंदर डाल देंगे करें और ये मर जाएगा लेकिन दूसरा भाई बोला करें नहीं, करें इसको मारना नहीं है करें इसको हमारी जिम में पैसें मिलेंगे गॉल कप्पे खाने के, टौफी खाने के हो सकता है ऐसा कह रहे हो बोलता है कि हम इसको व्याप्यारियों के हाथ बेच देंगे मिश्रियों के हाथ बेच देते हैं हम किसी के हाथ इनको बेच देते हैं और शी समय करा यूसुफ को जिस यूसुफ को उस परशानी में डाल दिया गया लेकिन उस समय जब वो खटे में पड़ा था तो उसी समय वो गहरा खटा था गहरा कुवा था और उस समय में उसकी आवाज भी वहां तक नहीं जारी थी वो चिला रहा था लेकिन आवाज नहीं जारी थी वो पुकार रहा था लेकिन आवाज नहीं जारी थी हो सकता आप बीमार हो आप पुकार रहे हो लेकिन आप ऐसे खटे में गिरे हो लेकिन परमेश्वर तक आपकी आवाज नहीं जा ली हो लेकिन और शीसे में वो निराश हो जाता लेकिन उसने अपने अंदर फेत रखा उसने अपने अंदर फेत रखा क्या रखा? फेत रखा उसने अपने बिश्वास को बना कर रखा उसने जगा कर रखा कि कोई बात नही Entonces चिलाता रहा है एक नैक दिन करा के मेरा परमिश्वर मेरी आवाज को जुरूर सुनेगा इस खड़े में से आमीन दो घंटे तक उसके भाई सला करते रहे, दो घंटे तक वो चिलाता रहा, गर्मी में परिशानी में, यह जो चीख रही है इसको भूस वाले कोठे में बंद कर दो, अंदर ले जाओ बलेंटियर, गोसे वाले कोठे में बंद कर दो इसको सुन रहे हैं, जो यहां पर चीखेगा हैं, उसको भूस वाले कोठे में बंद कर दी जाएगा अभी, परचार में चीख ना नहीं, चुब सुनो ध्यान से, आपको सुनना है, कराई आपको विश्वास करना है, कराई कि यूसुफ के अंदर अगर फेथ ना होता तो समय शायद वो इतनी गर्मी में, परिशानी में, दुख में, मुसीब्तों में मर जाता लेकिन उसको अपने परमेश्वर पर भरोसा था उसको यहवा पर भरोसा था वो सिरफ एक ड्रीम लेकर चल रहा था एक टार्गेट लेकर चल रहा था कि परमेश्वर ने मुझे रात को दर्शन दिया वो एक दिन जुरूर पूरा होगा मैं कराओं, अगर हो सकता है आप में से यहाँ पर कोई अब तक दुखों और मुसीब्तों में जीरा हो लेकिन मैं आज आपके लिए भविश्यमानी कर रहा हूँ यह दिसंबर आने से पहले परमेश्वर आपको एक नया रास्ता दिखाने वाला है यह टार्गेट लेकर आप कराएकर दिसंबर तक चलना मैं कराओं कि आपकी मुसीब्तों का एंड होगा इस साल के अंदर यूसूफ चलता रहा अपने ड्रीम के साथ अपने विश्वास के साथ यूसूफ चलता रहा कि मेरा परमेश्वर मेरे उपर दया जरूर करेगा मेरे प्यार में चपल नहीं है मेरे कपड़े फटे वे है मेरा बिजनस बंद हो गया मेरे पाईयों ने चीन लिया लेकिन उसका विश्वास उसके पाई चीन नहीं पाए उसके अंदर एक विश्वास था आज भले आपकी सब चीज शेतान ने चीन लियो लेकिन याद रखना जिन के अंदर विश्वास आज भी घिन अपना चीन नहीं दिया शेतान सो जिसने अपना विश्वास चीन नहीं दिया है उनके लिए स्वर्द दूथ पैकिंग कर रहा है आमें एंजल आएंगे आमीन बहलने मालों के लिए ये साल आपकी कवाई का पारसल आपकी गौद में होगा आमेन बला हालेलुया युसुफ विश्वास कर रहा था और उसी समय उसको खड़े में डाल दिया उसके बाद दो गंटे के बाद उनके दिमाग में परमिशने डाला और उन्होंने उसको बाहर निकाल दिया और बाहर निकाल कर उन्होंने बेच दिया उसको अपने भाई को बेच दिया और बेचने के बाद उसको पौती बर के खेद में रखा गया वो वहाँ भी काम करता रहा गसिटता रहा पसिटता रहा कौन है ये व्यक्ति अरे चर जाने वाला है प्राथना करने वाला है लेकिन एक बार भी सवाल नहीं कर रहा है परमिश्वर से क्योंकि इसके अंदर अपना फेथ जांग रहा है हालिलूया कह रहा है मुझे खटे में रखो चाहे पोती पर के खित में रखो चाहे मुझे जेल में रखो लेकिन मैं जानता हूँ एक दिन मैं बड़ा आदमी बनने वाला हूँ आलिलूया जानता है परमिश्वर के बचनों को जानता है परमिश्वर के भशेवाणी को अगर आपको फेथ नहीं है मैं कराँ कि इसलिए एंजर आपका परसल हर मीने ले कराते हैं गभाईयों का और वो वापीस ले कर चले जाते हैं इसलिए बहुत सारे लोग वहीं के वहीं रहते हैं लेकिन पविटराथ्मा इस व्यक्ती को देख रहा था और जैसे ही इसके विश्वास को देखा फेट को देखा तो ऐसको उसके बाद एक रानी ने छूटे केस में जेल में डाल दिया लेकिन उसके बाद भी इसका फेट बड़ा मझगूत था ये वाँ पर भी हसरा था प्राथना कर रहा था लोगों को दर्शन बता रहा था लोगों के लिए भाईशवानी कर रहा था राजा तक ये बात पता लगती है फिरौन तक कि यार इसके अंदर बेस्ट आत्मा रहती है करा मुझे भी एक राजस बड़ा सपना आया है और उसी समय वो उसको ले कर जाते हैं करा कि ये कौन है करा कि मैं परमिश्वर से प्राथना करने वाला व्यक्ति हों करा कि मैंने एक दर्शन देखा स्वपन देखा राजा बोलता है करा कि इसका मतलब समझ में नहीं आया बोलता है करा तेरे देश में साथ साल अकाल पढ़ने वाला है बुखमरी आने वाली है करा इसका हल क्या है करा इसका हल है करा इस बेस्ट आत्मा को अपने साथ रखना है वो बोलता है करा कि आज है करा यूसुफ खड़े में नहीं करा यूसुफ दुख में नहीं करा राजा कहता है यूसुफ आप जेल में नहीं पौती पर के खेट में नहीं आप मेरे राज महल में रहेगा राज महल में फिरान कहने लगा अब तू कहीं और नहीं मेरे देश में परतान मंतरी बनाया जाएगा अरे उसका सफर कितना लंबा था कुएं से लेकर वो सफर उसने तैंकी आओगा पौती पर के खेट का कहीं साल वो बाँ आओगा लेकिन उसके बाद वो जेल में गयाओगा उसके बाद भी उसने अपने सफर में अपने फेट को लूज नहीं किया याद रखना करें कि अगर आप किसी भी टेमोटेशन में फसे वे हैं किसी बीमारी करजें फसे वे हैं प्राथना करते-करते ठक गए हैं लेकिन याद रखना अपने फेथ को कमना होने देना क्योंकि आज रात के बाद परमिश्वर के एंजल निकले वे हैं सुर्ग से मेरे पर चार करने के बाद एंजल निकलेंगे आज जिनके बेटे बेटियों में फेथ देख कर जाएंगे मैं कराम वो देश में बड़े-बड़े उचे पदबे उताधिकारी बनेंगे आमीन बोलने वालों के बच्चे ओफिसर बनेंगे हालेलुया बनेंगे आपका सफर जो है खतम होने वाला है आपका सफर जो है वो लंबा नहीं होगा याद रखना निती बचन देखेंगे हम जल्दी से एक का तेंटीस पड़े हो कोई हमारे बीच में प्रंतु जो मेरी सुनेगा वे नीडर बसा रहेगा और बेखटके सुक से रहेगा आप भी कुछ बन सकते हैं अपने पड़ोसी से हाथ मिलाओं बोलो तू भी कुछ बन सकता है लेकिन जिसके अंदर फेथ होगा वो बन सकता है वैबिल बोलती है क्या लिखा यहां पर प्रन्तु जो मेरी सुनेगा वे नीडर बसा रहेगा करा जो मेरी सुनेगा पड़ोसी से हाथ मिलाओं बोलो तू किस की सुनेगा पुछो जोटे दी गादी मजदी किदी सुनेगा क्या अपने प्योदी सुनेगा अब पुछोँ अपने परोसी नो, मादी सुनेगा, मजदी सुनेगा, गादी सुनेगा, चोटी सुनेगा, निती वचन 1 का 33 बोलता है, करहे परन्तु जो मेरी सुनेगा, करहे वो आज आज सुक की नीन्द लेगा, आज वो इश्वमसिचे, अपने घर में चैन से रहेगा, ये परमेशर मैं अपने विचारों की नहीं सुनेगा ये परमेशर के इसके उनेगा नहीं तो आटीर आती है नहीं पूलती है क्या हो गया अनेचार हो गया थे हंदो कुछ है तैनी चलो कि और चलिए किसके सुनेगा अपने विचारों की नहीं, येशु बोलता है, जो मेरी सुनेगा, उस वो बे खटके, अपने गेट पर, अपने घर पर सोएगा, वो सुक की नींद लेगा, अमीन बोलने मला आज, कोई बीमारी उसके पास नहीं आएगी याद रखना, कोई बीमारी तुझे ड़राने ना पाएगी, कोई साफ पिछू तरे सपनों में ना आएगा, कोई दुस्ट आत्मा तुझे ड़राने ना पाएगी, कोई तरे गर्ब को गिरने ना पाएगा, कोई जादू टोना तेरे ब किस की सुनोगे आज अपने पड़ोसी को जोर्ज हेलाद वाज बोलो तेरी नहीं सुनूँगा मैं अब बोला हालेलोया समझ में आ रहा है के नहीं प्राथना का टाइम होता है आपके पड़ोसी आपको बोलते हैं चलो घूमने चलते हैं किसकी सुनोंगे आज़ से आज़ से जितने बचन की सुनेंगे परमिश्वर उनकी सुनेगा और एंग जलाएंगे ष्यमसिय के नामने कि यूसूफ ने परमिश्वर की सुना और पवित 고양त्मान ने उसको वह सफर कम कर दिया पर्थार्मधर बनाया मैं किरा हो हो सकता है आप गोर्मेंट जोब का सफर तीन साल हो गयों आप कर रहे हो लेकिन एक पर भी ने मिला हो बार जाने का सफर कर रहे हो दर्शन देखने का सफर कर रहे हो भविश्वानी करने का सफन कर रहे हो आप परमिश्वर से के ड्रीम्स देखना चाहते हैं लेकिन आपका सफ बोलना ये बात, आपके बच्चे आज राद से आपकी सुनने वाले हैं, मैं करना आपके नोकर चाकर आपकी सुनने वाले हैं, आपके देश में आपका बड़ा अफिसर आपकी सुनने वाला है, आपका बैंक मेनेजर आपकी सुनने वाला है, आपकी टीचर आपकी सुनने वा आज के बाद परमिश्वर आपकी सुनेगा, आज के बाद करा, यूसुफ की फिरॉन सुनने लगा, फिरॉन की दुनिया सुनती थी बाद, राज महल में रहता था, राजा था, लेकिन उसने कहा, करा कि अब से मैं तुमारी नहीं सुनूँगा, उन्होंने शास्त्रियों को ब मैं तुमारी नहीं सुनूँगा, चुटे सपने देखने वालों, चुटी भवशाबानी करने वालों, तुमारी नहीं सुनूँगा, कहता है, आज से मैं यूसुफ की परमिश्वर की सुनूँगा, हलेलुया, समझ में आया कि नहीं, अगर आप परमिश्वर की सुनने के ल फल्ले वाले भी आपकी सुनेंगे, आमें, आपके परिवार के लोग आपको आदर देंगे, आमें, आपके लोग आपको आदर देंगे, आमें, आपके मरेवे काम जिन्दा हो जाएंगी, आमें, जितने हालेलुया बोलकर चिला रहे हैं आज, हालेलुया, मरकुस 5 के 36 में लि डोक्टरों ने ब्यातों ने कि तेरी बेटी ठोड़े दिन की मेमान है और वो मरने वाली है क्योंकि वो संसार की सुन रहा था और डर अथा लेकिन उसको किसी ने बता दिया कि यहां से येशुमसी निकलने वाला है अगर तू आज उसकी सुने तो किरा तेरी लड़की मरेगे नहीं बच जाएगी और उसी समय चल पड़ता है वो विश्वांस के साथ फेंट के साथ भूल चुका है अपने बड़े नाम बड़े पैसे बड़े शोरत को चल पड़ता है कि विश्वांस करके कि आज तो येश्व मसीवरी सुनेगा उत्तर देगा आज उनको येश्व मसी के नाम में यहां पर गिर पड़ता है येश्व के चरनों में जाकर या यर और फिंती करने लगता है फौलने लगता है आहे भरने लगता है गोलता है परमिश्वर तू चाहे तो मेरे बच्ची को चंगा कर सकता है मरने पर है ला इलाज हो चुकी है बीमारी मैं बहुत खबराया हुआ हूँ मैं बहुत बीमार हूँ मैं सारी रात सोता नहीं हूँ मैंने एक रात भी शो करनी देखा एक ही लड़की है मेरी मैं बड़ा दुख में हूँ बड़े कलेश में हूँ मैं अपनी पत्नी के सामने रहू नहीं सकता मैं आज पवितरात्मा करे सामने खुटने टेक कर आज तुझे विंती करता हूँ मेरी बेटी को चंगा कर दे आज मेरे साथ चल आज गिडगडा रहा है येशु के सामने बिश्वास था इसको येशु मसी ने इसकी और देखा ना नाम पुछा ना चाथ पुछी लेकिन येशु मसी इसके फैद को देखकर इसके विश्वास को देखकर इसके साथ चल पड़ता है लेकिन रस्ते में कुछ लोग मिलते है और वो कहें लगते हैं खेरा तेरी लड़की तो मर गई है ये ले रुमाल आसो पूछ ले बोलता है उसी समय थोड़ा मायूस हो जाता है लेकिन ये शुमसी पांच के 36 में लिखा उसकी और इशारा करके बोलता है मत डर मत डर मत डर एए मेरा पेटा एए मेरी पेटी आपसे बात कर रहा है जो मजे ओनलाइन सुन रहा है और देख रहा है मत डर अगर आज आज आप किसी बात से डरे में है पर मिश्वर मेरे अंदर से होकर आपसे बाते कर रहा है और आवाज लगा रहा है मत डर मत डर केवल बिश्वास रख बिश्वास रख तेरा काम आज रात बनने वाला है शुमसी की बात को सुना और उसी से मैं सुनते ही याईर ये शुमसी की बात को सुनते ही लोगों को कहने लगा लोग कहने लगा अरे गुरु को दुख देने का क्या फाइदा चल वापी चल तेरी नड़की तो मर गई है बोलता मैं तुमारी नहीं सुनूँगा अब तो मैं येशु की सुनूँगा हालेलुया और येशु मसी ने कहा सुन करा कि आज तुने इस वचन को पूरा कर दिया है निती वचन के केंटिंतिस में लिखा उसको कहा धरम शास्तर पुस्तक से करा कि जिसने करा कि आज खोदा की सुना है वो बे खटके सोएगा बे खटके चलेगा बे खटके बिना खटके करा डरे करा आनंद करेगा आनंद से दुकान खोलेगा आनंद से बिजनस में जाएगा आनन से अपना काम करेगा करा कोई शेतान तुझे डराने न पाएगा करा कोई विचार डराने वाला आज रात तेरे अंदर न आएगा अपने हाथों को उठां कर कहूँ प्रबू मैं तेरी सुनूँगा जुतने आज कह रहे हैं परमिश्वर उनकी सुनूने वाला ये शुमसि के नमने मती साथ के साथ में लिखा और उसी समय जाईर की लड़की के ओपार ये शुमसि ने काँ तलिता कोमी लड़की उठ खड़ी हो जा हरे उसका बाप कमसे वाद लगा रहा था बोल रहा था बेटी उड़ जा मा कह रही थी रिष्टेदार कह रहे थे लेकिन वो मरी हुई लड़की वाज नहीं सुन रही थी लेकिन जैसे ये शू ने कहा ए तलीता कुमी लड़की उठ जा और खड़ी हो जा और लड़की तो उठ खड़ी हुई है उठ खड़ी हुई है सुन ली है आज आपकी ताड़ियों की वाज सुन ली है ये शू ने आज आमेन आपका हालेलुया सुन ली आज कहरा है कि फेट को सुन रहा था परमिश्वर आपकी ताड़ियां भी आपके फेट को जाहिर करती है आपका हाललुया बोलना भी आमीन बोलना भी आपके फेट का एडरस देकर जा रहा है अच्च्छ पूला हाललुया मतीस साथ के साथ में पड़ेंगे क्या लिखा मांगो तो तुमें दिया जाएगा ढूंडो तुम पाओगे खट खटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा बलो हालेलुया एक पास्टर परचार कर रहा था और शी समय फोरण के अंदर उसको प्रभू ने दर्शन में बताया करा मेरी कलिसिया में बहुत सारे लोग आते हैं प्रभू और सब एक ही कंप्लेंट करते हैं कि प्रभू मेरी कब सुनेगा प्रभू मेरा वीजा नहीं आया मेरा बच्चा नोक्री नगया मेरे कर्च कोई कम नहीं होया मैं क्या करूँ और उसी समय उसने का कि परमेश्वर इसी समय मेरे उपर देया कर सारे बुल हालिलूया परमिश्वर ने उसको एक दर्शन दिखाया कहता पेटे देख और वो दर्शन आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं उस वीडियो को देख सकते हैं किस वीडियो में क्या है कि एक व्यक्ति जब येश्व मसी से प्राथना करता है आप मांगते हैं परमिश्वर मुझे ट्रेक्टर दे और जो यहां पर लोग बैठे हैं कोई घर मांग रहा है कोई कार मांग रहा है कोई बच्चा मांग रहा है कोई आइसक्रीम मांग रहा है उसी स्वर्ग दूद उसको दिखाया करा स्वर्ग में बहुत सारे करा स्वरग दूत एंजल कठे होकर बहुत सारी पनिया लेकर किसी में टैक्टर पैक कर रहे हैं किसी में ब्यूटी पालर का समान पैक कर रहे हैं किसी में क्रोडो रुपे पैक कर रहे हैं किसी में लॉन के कागज पैक कर रहे हैं जब आप मांगते हैं लिखा मांगोगे दिया जाएगा और उसमें एंजल अपने काम पर लग जाते हैं जो आप मांगते हैं स्वर्ग में पैकिंग करते हैं एंजल पैकिंग कर रहे होते हैं फिर उसने कहा कि पापा फिर वो एंजल आए क्यों नहीं अब तक कहता है काश मैंने उस पर एड्रस लिखा होता कहता है एंजल पैकिंग करने के बाद पूछते हैं कि हमने किसी का घर पैकिंग कर दिया है किसी को कपड़े चाहिए किसी को शूज चाहिए किसी को मुंडा चाहिए किसी को शादी करने लड़का चाहिए वो भी पैक हो गया आज किसी को लड़की चाहिए जितने ओनलाइन देख रहे हैं चर्च में ब्रांचों में बैठे हैं आज के बाद तुमारे लिए भविश्य माणी है करा पूरे साल तुम बेखटके की नीद सोगे शमसी के नाम शांती से रहोगे अपने बाड़े में अपने बच्चों के साथ शांती के साथ रहोगे कोई बीमारी तुम्हें ड्राने न पाएगी जो रसीव कर रहे हैं अजाद हो जाओ आज क्या आप विश्मास करते हैं मुसा इसराइल के अंदर फेट कर रहा था उसने फेट किया परमिश्वर ने का चल इसराइलिय को छोड़ा ले मैं इनको मिश्र के जंग मिश्र में से अजाद करूंगा और मुसा उनको ले चला लेकिन वो सफर सिरफ 11 किलोमेटर का था लेकिन उन लोगों ने जब वो वहां से निकले उन्हें खाना ना मिला पानी को ना मिला तो वो कुड़कड़ाने लेकि उन्हें अपना फेट लूज कर दिया और मुसा के खिलाफ कुड़कड़ाने लेकिन उस समय मुसा ने अपने फेट को कम ने किया मुसा ने का परमिश्वर मेरे कारण राज इंहें लोगों के अंदर फिध नहीं दूंगा मैं के अंदर रोटी का टुकडा भी नहीं दूंगा लेकिन उसे के लिए ताड़ी बजाएंगे आज आज मैं भवश्वानी करता हूं लोगों के लिए जो हालिलुया बोलकर चिल्दा रहें आज जो ओल्लाइन देख रहें आज जो ब्रांचों बैठें आज अगर आप अपना फेद बाहर निकालें के मेरा काम मरा नहीं है बन गया है आमेन एंट तक फेद रखें आज लास तक फेद रखें आज मैं कराओ एक कोरियर नहीं आईगा अजराद मेरे वुक्यलाल है मेरी चंपा मेरी नामी नटीका है मेरी राटो है मेरी बसंदियो है मेरे लल्ला आज तुम्हारी माँ देखेगी करा उपर से लाखों लोगों के लिए कोरियर परसेगा आमेन जितने आमीन बोल रहे हैं क्याच कर लो आज तयार है के नहीं एक बार एक लेड़ी उसका पती पुलिस में था वो मेरा ओनलाइम देखती थी और उसको फिट्स पढ़ते थे उसने का कि मैं प्रॉफिट पचिंदर मिनिस्ट्री में जाऊंगी पती नहीं बोला चुपकर ऐसा डंडा फेरूँगा या छित्तर रखिया थे देख पटर थे की लिखिया आन मिलो सजना उसने खा ठीक है मैं नहीं जाऊंगी और वो चोरी चोरी तीन बार चर्च में ओकी गई और उसके बाद उसको फिट्स पढ़ना बंद हो गए उसके बाद उसके लड़के को पढ़ने लगे उसने का अपने हस्बेंड को कि मैं आपको बता रही हूँ कि इसको चर्च में ले जाओ ये ठीक हो जाएगा उसका बाप बोला तरको पता है पटे वे दूसरी तरफ क्या में लिखा फिर कम मिलोगे क्या रहा है साथ फेरूगा याद रखेगी ये करा मुझरिमों के लिए नहीं पत्नियों के लिए भी ये पटा हमारे पास उसके डरगी बेचारी लेकिन जब फिट्स के कारण उसका लड़का एक दिन सड़क पर गिर गया स्कूल से आते वे उसकी मा ने एक दिन अपने फेद को बाहर निकला अपनी जुबान को बाहर निकला उसके पती ने का संड़े कहा लेके जा रही है से उसने का आज तो मैं से ताजपूर चर्च में लेकर जा रही हो है शाम को चंडी गड़ चर्च लेकर जाओंगी जहां पादरी बजिंदर मिलेगा मुझे उसके अंदर फेद शुमसी के पास गई लेकिन यशुमसी ने मेरी एक नहीं सुनी खहरी मेरा बच्चा दो साल का हो गया लेकिन बोला ने चार साल का हो गया बोला ने बड़े फेद के साथ गई थी लेकिन मैंने छोड़ कर फेद रास्ता बदल लिया और खहरी लेकिन आज मैंने देखा यशुमसी अपने तरीकों से काम करता है आप समझ रहे हैं कि नहीं स्क्रीन पर दोनों कैमरे ओन कर सुन रहे हैं सारे बुला हालेलुया कितने लोग बिश्वास कर रहे हैं क्या सारे बुला हालेलुया कितने लोग विश्वास करते हैं कि आज परमेश्वर येश्व मसी आपके पाप को खतम करने की शमता रखता है आपके अंदर गंदे खून को साफ करने की ताकत रखता है कितने विश्वास करते हैं देखो मैं आपको मिराइकल दिखाता हूँ एक सारे इस ये जीजस है और ये पाप है ये आदमी है इनसान है इसके अंदर भी पानी इसके अंदर भी पानी जब शैतान इंसान के अंदर पाप डालता है तो उसका खोन गंदा हो जाता है देख रहे हो सारे बोला हालेलूया लेकिन जब ये आदमी ये शुमसी पर विश्वास करता है तो येशु मसी इसके अंदर अपना लहू डालता है अलिलुया और उसका पानी, उसका खून साफ हो जाता है कितनों को पता ये बात येस अलिलुया आपकी बिमारिया भी साफ होने वाली है समझ में आ रहा है के नहीं करें कि अब ये अपनी ताकत लगा रहा है कि मैं येशु को गंदा कर दूँ लेकिन ये येशु को गंदा करने जाता है वो साफ रहता है फिर गंदा करने जाता है वो साफ रहता है फिर गंदा करने जाता है वो साफ रहता है वो करा कितना गंदा करेगा मैं साफ रहूँगा जोर से ताड़ी बजाएंगे ये शुमसी बोलता है अगर कोई गंदा भी आजाए मैं उसको भी साफ करने की ताकत रखता हूँ सारे बोलो हालिलूया अपने हाथों को उठाएं और मिराइकल के लिए ताड़ी बजाएं कितनों को समझ में आया है बात आज देखो एक पापी साफ हो गया के नहीं जितने ही यहां पर कह रहे हैं के मैं पापी हूँ ओनलाइन मुझे सुन रहे हैं आज के बाद मत बोलना अपने फेट को बाहर निका लो खोदा ने तुमारे ऐसे ही पाप शमा कर दी हैं आमेन देख रहे हो तीन गिलास साफ होगे के नहीं साफ होगे के नहीं कर रहे यह मेरा यह मेरा यह मेरा यह मेरा यह मेरा यह मेरा नोइंटिंग वाटर का कमाल है यह विश्वास कर रहे हैं कि नहीं मैं क्या कर रहा हूं कि यह तो एक एक जामपल दे रहा हूं मैं आपको साइंटिस्ट इसी अच्छा भी करके दिखा सकते हैं मैंने भी थोड़ा दिमाग लगाया लेकिन मैं आपके लिए बात कर रहा हूं कि आपको समझाने के लिए कि पवित्रात्मा ने जितनों ने आज से उस पर विश्वास कर लिया एक के अंदर भी होद हो गया जिश्वासी के लिए बाइवल बताती है निर्कमन के चोदा के सोला में करें मुसा करें इसराइलियों को लेकर चल रहा था अपने पीछे और कह रहा था इस स्क्रीन पर हम देखते एक जगह पर वो फस गया और शी समय कोई काम नहीं आया लेकिन उस समय हाँ देखो क्या किया लाल समुदर सामने आ गया और पीछे इस मिश्वियों की सैना उसको मारने परती पढ़ेंगे पास्टे सपना के साथ और तू अपनी लाटी उठाकर अपना हाँ समुदर के उपर बढ़ा और वैदो भाग हो जाएगा तब इस्राइली समुदर के बीच होकर स्थल स्थल पर चले जाएंगे सारे बोला हालेलूया हालेलूया परमिशन उसको तरीका बताया करेंगे इसके अंदर फेथ था वो लेकर चला जंगल में जब खाना ने मिला पानी नी मिला पिने को तो इस्राइली लोग कुड कुडाने लगे बोलते हम तो महीं ठीक थे कम से कम हम इaten भुसा खाने को तो मिल रहा था तेरे साहत आए हमें खाना ने मिल रहा परमिशन ने मनना गिराया जब पानी नहीं मिला खारा पानी मिला पोदा मिला कर मुसा की प्राथरा से मिठा कर दिया और जब वो दोड़ रहे थे पार हो रहे थे वो जंगल मिश्र से निकल रहे थे तो समय मुसीब्तों का कलर चेंज करेगा और हाथ उठाने वालों के लिए लाल समुदर में भी रास्ता निकाल देगा आज आज आपके लिए कोई रास्ता निकल रहा है या नहीं निकल रहा है लेकिन जितने हाथ उठा रहे हैं उनके लिए गौर में चोब कर रास्ता निकलने पाए जो बेट बरे हैं उनके लिए रास्ता निकलने पाए जो पिमार है उनके लिए रास्ता निकल ने पाए जो मानी बन पारी उनके लिए रास्ता निकल जाए आजरत आमीन बोलने वालों के लिए रास्ता निकल लिए अपने हाथों को उठाओ और अपनी प्रांथना करेंगे सब इससे मैं अपने हाथों को उठाओ और कहो परमिश्वर आज से हो सकता है आज आज आपके कैरियर में कोई रास्ता ना निकल रहा हो आपकी बिमारी किसी भी तरीके से ठीक ना हो रही हो आपके लिए सब दर्वाजे बंदो लेकिन परमिश्वर आजरात आपके लिए रास्ता निकलना चाता है अगर आप मंदिल पर पहुंच गें फिर भी रास्ता बंद है ये भविश्वाणी है आपके लिए जो हाथ उठा रहे हैं आज इस मैसेज से जो अपने फेट को बाहर निकलेंगे आज से कि परमिश्वर मैं तरी सुनूँगा और आज से प्राथन करके कहेंगे कि परमिश्वर मेरे बच्चों के अंदर खतरनाख विश्वास का दान पैदा कर दे आज मैंने क्या काई फीसियों में क्या लिखा आपको मांगना है विश्वास का दान आप मंगो आपका दान विश्वास का दान आपके अंदर आएगा आप छोपड़ी से बंगले में जाएंगे विश्वास करो चर्च जो कोट कचरी के चकर काट रहा दस साल से आज़ाद होगा इस साल वो मैं कराओ अगर मानी बन परी माँ बनेगी जो तु चार है वो होगा जो मुझे ओनलाइन देख रहा है रसीव करो होगा बनो जो कुछ मैंने मंगा मिल गया है अपने पड़ोसी से हाथ मिला हो बनो के फेट को बाहर निकाल दूसरे पड़ोसी से हाथ मिला हो बनो मैं तेरी नहीं सुनूँगा परमिश्वर जो तेरी सुन रहे है उनके साथी सब्ते में मिराई कलोईश मसी के नामे अपने सिर पे हाथ रखो पवितरात्मा जो लोग इसे में परमिश्वर राजस्तान से, असाम से उतरांचल से, बिहार से, यूपी से जारकंड से, दिरादून से फरिदाबाद से, परमिश्वर हर्याने से पंजाब के कौने से देख रहे हैं पवितरात्मा हर कौने से इस समय माराज से, पवितरात्मा सिंगबर मुरेश्या, थाइलेंड से, होंग कौंग से दुबई से, दुवा कतर से पवितनात्मा आज से मेरे पिता परमिशन जो जाहां से भी देख रहा है मैं भुई शमानी करता हूं इनके लिए एंजल 52 days के अंदर इनका कोरियर इनके घर पर गिरा कर जाए आज आमेन आपका पारसल आपकी गोद में आएगा आमेन आमेन बोल रहे हैं वो पारसल ले रहे हैं आज अमेन अपने पड़ोसी से हाथ मिलाओ बोलो तिरा कोरियर आ रहा है येस जो दो मिनट गीत गाएंगे आज पास्ते सपना के साथ उनका कोरियर स्वर्ग से निकल रहा है आज आमेन गाओ गाओ शामाश हललुया किते लोग खुश हैं आज ताहिए हम एक छोटी सी वर्शिप करेंगे खुदा का धन्यवाद करेंगे मिठा नाम यहोवादा मेरे दिल विच वस जावे मिठा नाम यहोवादा मेरे दिल विच वस जावे ये शुराजा देखा जाने आचों, मैनू बरकत मिल जावे ये शुराजा देखा जाने आचों, मैनू बरकत मिल जावे आमे था नाम यहा वादा, मेरे दिल विच वस जावे येश्यू राजा देखा जाने आचों मैंनु भरते बिले जावे तो कहें परमेश्वर से कि पवितरात्मा आज तरह मीठा नाम खुदा तरह दास ने जो हमें बताया है यदी हमारे साथ रहेगा तरह वज्जन हमारे साथ रहेगा अभी खुदा के दास ने दिखाया कैसे येश्यू ने गंदगी को दूर किया और लिखा खुदा के कलाम में मैंनु रखी तू यहोवा सामके अदे ठलना कपट आवे मैंनु रखी तू यहोवा सामके अदे ठलना कपट आवे सोटी लाथी वाली ताड नाल रखी मैंनु गदे नाक मंडे आवे सोटी लाथी वाली ताड नाल रखी मैंनु गदे नाक मंडे आवे मैंनु विच्यस माना दे येश्यू राजाजी नजर आवे सब कहेंगे खुदा को किने लोग यहोवा दिवान देख रहे हैं किने लोग यहोवा नो पना बल मान दे लिखा अभी पड़ा अपने मूसा ने का यहोवा तू मेरा बल ले और वही कलाम में लिखा मेरा बल वी यहोवा ये ते चटान यहोवा ये मेरा बल वी यहोवा ये ते चान यहोवा ये उचा नाम यहोवा ये ते चान यहोवा ये मेरा बल वी यहोवा ये ते चान यहोवा ये ते चान यहोवा ये मेरा बल वी ये ते चान यऺं होवा ये ते चान यहोवा ये ते चान यहोवा ये थाड नान रखी, मेंनू व poop लें नाते आँए धोटी नाते वाली ताड़ नान रखी जब लगे मेंनू वीछे असमान नादे ये शुणा जादिना सर्या ने शुणा जादिना सर्या